वेल सोनी टीवी का पॉपुलर शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा फैंस के फेवरेट शोज में से एक है। इस हँसी टिटोली वाला शो लंबे टाइम से टीवी पर अपनी पकड़ बनाए हुए हैं। हालाँकि पिछले कुछ टाइम से ये शो लगातार सुर्खियों में बना हुआ है। एक के बाद एक पुराने कैरेक्टर शो को अलविदा कह रहे हैं। अब हाल ही में सोनू का कैरेक्टर निभाने वाली palak sidhwani ने भी शो के मेकर्स पर कई गंभीर आरोप लगाते हुए शो को टाटा बाय बाय कह दिया है। इससे पहले भी असित मोदी के ऊपर कई इल्ज़ाम लग चुके हैं। खैर, इसी बीच अब खबरें आ रही हैं कि सोनू के कैरेक्टर के लिए मेकर्स को एक नई हसीना मिल चुकी है, जिसे मेकर्स ने अप्रोच भी किया है। तारक मेहता का उल्टा चश्मा में सोनू का कैरेक्टर निभाने वाली palak sidhwani ने शो को अलविदा कह दिया। ऐसे में मेकर्स ने सोनू के कैरेक्टर को प्ले करने के लिए एक नई एक्ट्रेस को अप्रोच किया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक मॉडल खुशी मलिक को सोनू के कैरेक्टर के लिए अप्रोच किया गया है। आपको बता दें, खुशी मलिक को आखिरी बार साचा सिंदूर में देखा गया था और अब वो तारक मेहता का उल्टा चश्मा में सोनू का कैरेक्टर प्ले करने के लिए पूरे तरीके से तैयार है। इसी बीच बता दें कि पलक ने शो से जाते जाते मेकर्स पर कई इल्ज़ाम लगाए थे। एक्ट्रेस का कहना था कि सेट पर उन्हें 30 मिनट के काम के लिए भी घंटों घंटों बैठाया जाता था, उनको छुट्टी नहीं दी जाती थी, यहाँ तक कि उनके साथ काफी बुरा व्यवहार भी किया जाता था। वेल, आप palak sidhwani की जगह खुशी मलिक को तारक मेहता का उल्टा चश्मा में सोनू का कैरेक्टर निभाते हुए देखने के लिए हैं कितने ज्यादा एक्साइटेड, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। ऐसी ही अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।